सो हे गाइस कैसे लोग? Welcome back to our YouTube channel आप सभी का स्वागत है आपके और हमारे इस YouTube channel Mohan parrot information में। तो गाइस आज का टॉपिक है just five important tips in summer तो गाइस इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको सिर्फ पाँच ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स बताऊँगा जिससे हमारे बर्ड्स को समर में बिल्कुल भी गर्मियाँ नहीं लगेंगी और हमारे बर्ड्स बहुत इंजॉय करेंगे अपने समर को और समर एकदम उनकी आसानी से बीत जाएगी। और गाइज़ आपको एक चीज़ बताता हूँ 98 परसेंट लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो और वीडियो को लाइक करके कमेंट कर दिया करो प्यारा से। और गाइस सब्सक्राइब कर दो, हम 200 सब्सक्राइबर के बहुत करीब है, सिर्फ 45 सब्सक्राइबर की और ज़रूरत है। 45 नहीं सॉरी 35 सब्सक्राइबर की और ज़रूरत है। गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। तो बिना देरी करते हुए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो गाइस पहला पॉइंट आता है हमारा फूड के ऊपर। तो गाइस फूड के अंदर ये आता है कि हम अपने बर्ड्स को अब तक मिक्स सीड दे रहे थे, जिसके अंदर कंगनी, बाजरा, सनफ्लावर सीड और भी बहुत सारे गर्म सीड थे। गाइस अब हमें वो नहीं देने हैं बिल्कुल भी, क्योंकि अब गर्म सीड से उनकी बॉडी के अंदर गर्माहट होगी तो वो डेड वगैरह भी हो सकते हैं। गाइस अब अब हमें सिर्फ अपने बर्ड्स को कंगनी देनी है, कंगनी दाना जो होता है सिर्फ वही देना है और कुछ नहीं देना है। और गाइस जब और हम जो भी अपने बर्ड्स को अभी तक सॉफ्ट फूड दे रहे थे, जैसे दाल वगैरह हम उन्हें उबाल के दे रहे थे सर्दियों के अंदर, अब हमें उन्हें उन्हीं सॉफ्ट फूड को 24 घंटे के लिए भिगो देना है और सिर्फ भिगो के देना है, जिससे उसके अंदर की जो तासीर होगी वो ठंडी हो जाएगी और हमारे बर्ड्स को जब उसे खाएंगे तो हमारे बर्ड्स को सारे न्यूट्रिएंट्स, प्रोटीन्स वगैरह मिलेंगे और हमारे बर्ड्स को गर्मी नहीं लगेगी। और हमें अपने बर्ड्स को जो सॉफ्ट फूड देते हैं उसकी भी मात्रा में बढ़ानी होगी, क्योंकि हफ-, हमें हफ्ते के अंदर तीन से दो दिन ज़रूर देना है अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड, तो देना ही देना है। मैं अपने बर्ड्स को हफ्ते के अंदर दो से तीन दिन सॉफ्ट फूड ज़रूर देता हूँ गाइस। तो गाइस ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट। चलते हैं हम सेकंड पॉइंट की तरफ। और गाइस सेकंड पॉइंट में आता है हमारा वाटर एंड उनकी बात। तो गाइस पानी हमें अब अपने बर्ड्स का कम से कम एक दिन में दो बार तो चेंज करना ही करना है, क्योंकि उससे ये होगा कि जब हम अपने बर्ड्स को दो बार ताज़ा ताज़ा पानी देंगे और ठंडा ठंडा पानी रहेगा वो ताज़ा, तो हमारे बर्ड्स उसे पियेंगे तो उन्हें राहत मिलेगी बहुत ज़्यादा। और न, उनकी बात से रिलेटेड बात करूँ तो हमें उनके ऊपर पानी छिड़कना है। और गाइस जो भी मैं सारी टिप्स बता रहा हूँ ये सिर्फ Budgies के लिए नहीं है, Budgies, lovebird, cockatiel, finch, Java, जो भी आप बर्ड्स रख रहे हैं सबके लिए टिप्स मैं बता रहा हूँ। खैर ये था हमारा सेकंड पॉइंट। चलते हैं अपने तीसरे पॉइंट की तरफ। तो गाइस तीसरे पॉइंट में आता है हमारा ब्रीडिंग। तो गाइस ब्रीडिंग मतलब ये नहीं कि हम अपने बर्ड से ब्रीडिंग लेंगे, ब्रीडिंग मतलब ये है कि हमें अब अपने बर्ड की ब्रीडिंग रोकनी होगी, क्योंकि गर्मी ज़्यादा हो रही है। जब हम हमारे बर्ड्स अंडे देंगे और तो उनके ऊपर बैठेंगे तो क्या होगा, उन्हें नुकसान होगा। वो गर्मी के अंदर पहले ही रहेंगे, मटकी और गर्म होएगी गर्मियों के अंदर। मटकी का ये होता है कि गर्मियों में गर्म गर्म रहती है और सर्दियों में ठंडी रहती है मटकी। गाइस इससे हमारे बर्ड्स की डेथ भी हो सकती है, इसलिए हमें अपने बर्ड्स की ब्रीडिंग रोकनी होगी। और जिन भाइयों की बर्ड्स अंडे दे रहे हैं वो अंडे निकाल के फेंक सकते हैं और मटकियाँ सारी हटा सकते हैं।
और मटकियाँ हटाना भी ज़रूरी है, क्योंकि मैं आपको रीज़न बचा, बता ही चुका हूँ। और गाइस जिन पेयर के नीचे बच्चे हैं, आप उनके नीचे से कुछ भी छेड़खानी ना करें, वो रहने दें। इस क्लच तक अगला क्लच जैसे ही होगा, आप तुरंत ही मटकी हटा दें। क्लच होने से पहले ही आप बच्चे बच्चे को बाहर रख दें, जो बड़े हो जाएँ अपने खाने लायक। सो ये तो था हमारा थर्ड पॉइंट और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। चलते हैं अपने फोर्थ पॉइंट की तरफ। और गाइज इससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं, मैं एक न्यू बर्ड लेके आया हूँ, प्योर येलो रेड आइज़ का। जिसने भी वो वीडियो देखनी है कमेंट सेक्शन में उसका लिंक पिन मिलेगा, जल्दी से आप जाके उसे देख सकते हैं। तो फोर्थ पॉइंट में आता है हमारा केज। केज के केज से रिलेटेड है कि हमें अप, अपने बर्ड्स जो हम सर्दियों के अंदर अपने बर्ड्स को ढाक देते थे ताकि उन्हें ठंड ना लगे, अब हमें बिल्कुल ही नहीं ढाकना है। एकदम पतली सी कोई चुन्नी वगैरह हम उनके ऊपर रख सकते हैं ताकि डायरेक्ट हवा ना लगे, थोड़ी थोड़ी हवा लगे और हमारे बर्ड्स सुकून में रहें। और अब आगे और गर्मियाँ पड़ेंगी तो हमें वो चुन्नी भी नहीं रखनी है, हमारे को अपने बर्ड्स को बिल्कुल ही हवा देनी ही देनी है। ये नहीं कि हमें हवा रोकनी है, उन्हें गर्मी में रखना है। जिनका इंडोर सेटअप है ऑल द बेस्ट, और जिनका आउटडोर सेटअप है उन्हें कुछ ना कुछ जुगाड़ करके पंखा वगैरह कूलर वगैरह कुछ ना कुछ करना ही होगा। सो गाइस ये तो था हमारा फोर्थ पॉइंट। चलते हैं अब अपने फिफ्थ पॉइंट और लास्ट पॉइंट की तरफ। तो लास्ट पॉइंट आता है हमारा सॉफ्ट फूड के ऊपर। सॉफ्ट फूड में आता है जैसे दाल, पालक, धनिया, मेथी और भी और हरी सब्जियां जो हम अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करते हैं। अब हमें हफ्ते के अंदर से उन्हें दो से तीन बार ज़रूर प्रोवाइड करना है। इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा डे बाय डे कि हमें अपने बर्ड्स को उस दिन क्या देना है, उस दिन क्या देना है। और सॉफ्ट फूड के अंदर ये आता है कि हम अपने बर्ड्स को जो भी सॉफ्ट फूड दे रहे थे अब दो से तीन दिन हफ्ते के अंदर, अब हमें वो तीन से चार दिन भी करना पड़ेगा आगे गर्मियों में। और जो भी हम अपने बर्ड्स को दाल, गेहूँ और भी चीज़ें दे रहे थे उन्हें अब हमें भिगो कर देना है, बिल्कुल भी बॉईल करके नहीं देना। और गाइस अब तो आ रही है ताज़ा छल्लियाँ, हम अप, हमें अपने बर्ड्स को वो भी प्रोवाइड करानी है क्योंकि वो हमारे बर्ड्स बहुत शौक से खाते हैं। सो गाइस ये थी आज की हमारी वीडियो, कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगली वीडियो जल्दी आ जाएगी एक से दो दिन के अंदर अंदर। मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगा लास्ट तीन दिन। Thanks for watching, मिलते हैं किसी और न्यू किसी और वीडियो टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड्स का भी।